हेलो गाइस, अपने इस वीडियो में जानेंगे malaria के treatment के बारे में। अगर कोई malaria का पेशेंट है तो उसको किस तरह से ठीक किया जाता है, कौन सी मेडिसिन malaria में दी जाती है। दोस्तों, आज के टाइम पे काफ़ी malaria के पेशेंट बढ़ रहे हैं, जिसमें प्लेटलेट्स काउंट कम हो रहे हैं। malaria में होता क्या है, ठंड लग के फीवर आता है। पहले बहुत ही तेज़ ठंड लगती है, शिवरिंग होती है, कपकपी लगती है। उसके बाद टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ता रहता है। जब बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है तो ठंड लगना कम हो जाती है। फीवर जाने के बाद पेशेंट को काफ़ी गर्मी लगती है, पसीना आने लगता है। इसी के साथ में सर में तेज़ दर्द होता है। malaria का जो मेन सिम्टम होता है, ठंड लगकर बुखार आना, और ये बुखार एक टाइम पर ही आएगा। अगर पेशेंट को रात में ठंड लग के बुखार आया है तो उसको रात में ही ठंड लगकर फीवर आएगा। अगर दिन में आया है तो दिन में आएगा। तो ये कभी भी नहीं आता है, इसका एक टाइम होता है, ये टाइम पर ही ठंड लग के फीवर आता है पेशेंट को। इसके साथ ही और भी कई सारे symptoms होते हैं, जैसे कि नोजिया एंड वोमिटिंग। ऐसे पेशेंट को मितली लगती है, उल्टियाँ होती हैं, पेट में दर्द होता है। इसके साथ ही आप देखें पेशेंट के गले में खराश है, उसको खांसी आने लगी है। ये खांसी कभी-कभी सूखी आती है या फिर स्पुटम के साथ भी ये खांसी आने लगती है। इसके साथ ही स्टमक अपसेट रहता है, कभी-कभी पेशेंट में डायरियल कंडीशन भी हो जाती है। malaria के पेशेंट में देखा गया है उनका हीमोग्लोबिन बहुत ही तेज़ी से कम होता है। आप देखेंगे पेशेंट का हीमोग्लोबिन अगर चौदह था, अगर malaria हो गया है तो उसको बारह या फिर दस ही रह जाएगा। बहुत ही तेज़ी से हीमोग्लोबिन कम होता है। उसके साथ ही जो आरबीसी काउंट्स होते हैं वो भी कम होने लगते हैं। पेशेंट को काफ़ी वीकनेस लगती है। इसके साथ ही पेशेंट डिहाइड्रेट हो जाता है, यानी कि बॉडी में पानी की कमी हो जाती है, बीपी लो रहने लगता है। malaria में जॉन्डिस भी हो जाता है, बिलिरुबिन बढ़ जाता है हमारे ब्लड में, इसीलिए एलएफटी कराना ज़रूरी होता है। जब किसी पेशेंट को malaria के सिम्टम दिखाई दें तब उसको तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। बहुत से लोग अपने आप ही treatment लेने लगते हैं, फीवर आ गया पैरासीटामोल ले ली या फिर और भी कई पेन किलर्स होती हैं, उनको अपने आप लेते रहते हैं, लेकिन उनको नहीं पता होता है कि ये malaria का फीवर है, इस तरह से नहीं जाने वाला है जब तक एंटी मलेरियल ड्रग नहीं दी जाती है। कई पेशेंट्स होते हैं पेन किलर एनएसएआईडीज़ लेते रहते हैं, एनाल्जेसिक मेडिसिन लेते रहते हैं, उनको नहीं लेना चाहिए। अगर आप रेगुलर पेन किलर लेते रहेंगे, जो non steroidal anti inflammatory drugs होती हैं, जैसे कि आइबुप्रोफेन, एसिक्लोफेनेक, डाइक्लोफेनेक, निमेसुलाइड, ये ऐसी मेडिसिन्स होती हैं, ऐसी ड्रग होती हैं, अगर आप रेगुलर इनका इस्तेमाल करेंगे फीवर में तो आपकी प्लेटलेट जो हैं बहुत ही तेज़ी से कम होने लगती हैं, इसीलिए इनको अवॉइड करना चाहिए। जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर इन्वेस्टिगेशन के लिए टेस्ट कराते हैं। सिम्टम देख के ही डॉक्टर को पता लग जाता है कि आपको malaria का फीवर है, वो ऐसा ही treatment दे सकते हैं आपको। लेकिन कई बार होता क्या है, malaria एक तरह का नहीं होता है, malaria दो तरह का होता है। एक होता है प्लाज्मोडियम वाइवेक्स, दूसरा होता है प्लाज्मोडियम फैल्सिपेरम। लेकिन जो कॉमन malaria है, जो सबसे ज़्यादा लोगों में होता है, वो होता है प्लाज्मोडियम वाइवेक्स malaria. तो इसी के treatment के बारे में जानेंगे। अगर आप फाइल्सफेरम के बारे में जानना चाहते हैं, इसके ट्रीटमेंट के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट करके बता सकते हैं। इसमें भी यही सिम्टम पेशेंट को दिखाई देते हैं। जब वो डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर इन्वेस्टिगेशन के लिए टेस्ट कराते हैं। इसमें प्लाज्मोडियम वाइवेक्स malaria पॉजिटिव आ जाता है। तो इसमें करते क्या है, इसमें क्लोरोक्विन मेडिसिन दी जाती है। क्लोरोक्विन गोलियां आती हैं, ढाई सौ एम जी की एक गोली होती है, ये पेशेंट को दी जाती है। अगर ओरल मेडिसिन ले पा रहा है तो इसको ओरल ही दिया जाना चाहिए। इसको दूध के साथ दें। ढाई सौ एम जी की एक गोली होती है। अगर पेशेंट का वेट थर्टी के जी से ज़्यादा है, चालीस पैंतालीस किलो का है, तो उसको चार टैबलेट एक ही बार में दें। ढाई सौ एम जी की चार क्लोरोक्विन टैबलेट दीजिए एक ही बार में। फिर अगले छः घंटे बाद आप दो गोलियां दीजिए और फिर चौबीस घंटे के बाद जो आपने पहला डोज दिया था, जो चार टैबलेट आपने दी थी, उसी टाइम पे अगले चौबीस घंटे पे आपको दो गोलियां फिर देनी है। फिर तीसरे दिन भी आपको दो गोलियां उसी फर्स्ट डोज के अड़तालीस घंटे बाद देनी है। ये तीन दिन तक ट्रीटमेंट चलता है। पेशेंट का malaria ठीक हो जाता है, दोबारा उसको फीवर नहीं आता है। लेकिन इसके साथ ही पेशेंट का ट्रीटमेंट बंद नहीं करना है। इसके साथ में आपको एंटीबायोटिक्स देनी है। एंटीबायोटिक्स आप एमोक्सिसिलिन, पोटेशियम क्लोविनेट यानी कि एमोक्सी दे सकते हैं, सिफिक्जिम दे सकते हैं, अभी सिफिक्जिम ओफ्लॉक्सासिन दे सकते हैं। एंटीबायोटिक देना ज़रूरी है ताकि कोई टाइफाइड अगर है वो भी ठीक हो जाता है। और इसके साथ ही आपको सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट करना चाहिए। जैसे कि पेशेंट को अगर उल्टियाँ हो रही हैं तो इमसेट दे सकते हैं, ऑन्डस्ट्रान दे सकते हैं ये उल्टी को रोकने के लिए। इसके साथ ही अगर बीपी लो है, डिहाइड्रेशन है, पानी की कमी हो गई है, तो पेशेंट को ज़्यादा से ज़्यादा ओरल फ्लूइड्स देने के लिए कहिए। फ्रूट जूस ले सकता है, वेजिटेबल जूस ले सकता है, ओ आर एस का जो इलेक्ट्रॉल होता है, पाउडर आता है, उसको पानी में मिला के पी सकता है। इसके साथ ही अगर ओरल नहीं ले पा रहा है तब उसको ड्रिप देने की ज़रूरत होती है, आईवी फ्लूइड देने की ज़रूरत होती है। आईवी फ्लूइड अगर नहीं देंगे तो पेशेंट का बीपी ज़्यादा लो हो जाएगा और उसको काफ़ी प्रॉब्लम होगी। तो इसीलिए आपको आईवी फ्लूइड्स ज़रूर देने चाहिए। इसके साथ ही आप इंजेक्शन दे सकते हैं, पेंटॉप, इमसेट इंजेक्शन ज़रूर साथ में दीजिए। इसके साथ ही एंटीबायोटिक इंजेक्शन भी आईवी फ्लूइड्स के साथ में दे सकते हैं, जैसे कि सेफ्ट्रियाक्सोन होता है, एक ग्राम का इंजेक्शन सुबह शाम लगातार पाँच दिनों तक देना चाहिए। इसके साथ ही अगर पेशेंट को फीवर आ रहा है तो फीवर को कम करने के लिए आप पैरासीटामोल दे सकते हैं। पैरासीटामोल साढ़े छः सौ एम जी की एक गोली दिन में तीन बार तक पेशेंट को देनी चाहिए, जैसे कि डोलो आती है। अगर मेडिसिन से बुखार नहीं कम हो रहा है, टैबलेट से कम नहीं हो रहा है, पैरासीटामोल का इन्फ्यूजन आता है, हंड्रेड एम एल की बोतल आती है, उसको आईवी स्लो देना चाहिए। इस इन्फ्यूज़न को एक से डेढ़ घंटे लगते हैं, धीरे धीरे आईवी स्लो दिया जाता है तो पेशेंट का फीवर कम हो जाता है। इतना ट्रीटमेंट देने के बाद पेशेंट को रिलीफ मिल जाता है। अगर फिर भी ठीक नहीं हो रहा है, क्लोरोक्विन से रेजिस्टेंट हो चुका है पेशेंट, तो उसको हायर सेंटर रिफ़र कर दें। अगर आप जनरल प्रैक्टिस करते हैं आप ऐसे पेशेंट को हैंडल मत कीजिए, उसको हायर सेंटर रेफर करते हैं, उसको एडमिट होके इंजेक्शन लगाए जाते हैं एंटी मलेरियल, तब वो पेशेंट ठीक हो जाता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आप इसके बारे में और भी ज़्यादा जानकारी चाहते हैं, किसी और बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं, किसी और मेडिसिन के बारे में जानना चाहते हैं, कमेंट करके बता सकते हैं। इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, ऑनलाइन कंसल्टेशन अवेलेबल है, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको हमेशा मिलते रहेंगे।